हेलो स्टूडेंट्स मैं आपको रैबिट का पैक्टोरल गड़ल दिखा रही हूँ ठीक है यह है पैक्टोरल गड़ल या अंस मेखला कहलाता है या शशक जो होता रैबिट के हिरदय और फेपडों को सुरक्षित रखता है यह दो अरधांशों हाफ से मिलकर बना है जो क्लेविकल और स्कैपुला कहलाते है प्रतेक अरधांश जो है कोरे को स्कैपुला कहलाता है तिकोनी चौरी हड़ी का बना होता है अरधांश का प्रमुख भाग स्कैपुला है ठीक है इसका जो मेन भाग है वो स्कैपुला होता है स्कैपुला है इसका मेन भाग जिस पर अब एक सीद कोराकॉइट जुड़ी होती है कोराकॉइट एक कोरोकॉइट प्रवर्ध के रूप में दिखाई देता है इसकैपुला के उपर किनारे पर कार्टिलेस का बना सुप्राइस कैपुला होता है कोराकॉइट प्रवर्ध जो है के पीछे ग्लिनाइट कैविटी इस्थित होती है जिसमें हिूमरस का सिर ग्हूमता है कोरेकोइट स्कैपुला के बाहर एक्रोमियल इस्थित होता है क्लेविकल अब इक्सीद पतली हड़ी के रूप में पाया जाता है ठीक है ऐसा दिखता है ये कोरेकोइट प्रोसेस ठीक है स्कैपुला इस टेप की दिखती है जाओके आपके एक्षब प्रोसेस बाहरा है झाल झाल